नमस्कार, मैं हूं नीलू। तो जैसी की आशंका जताई जा रही थी कि इजराइल कब आखिर ईरान पर हमला करेगा, क्योंकि 25 दिन पहले ईरान ने जिस तरह से अपनी मिसाइलें दागी थी और इजराइल पर कई मिसाइलें गिरी थी, उसके बाद से यही कहा जा रहा था कि आखिर वो दिन कब आएगा जब इजराइल इसको लेकर पलटवार करेगा। तो कल अगर इजराइल के टाइम के अनुसार यानी समय के अनुसार बात की जाए तो रात के ढाई बजे के आसपास हमला जबरदस्त तरीके से ईरान पर किया गया है। कितना नुकसान इसमें ईरान को हुआ है, किस तरीके से किन किन ठिकानों को उसने निशाना बनाया, बातचीत करने के लिए मयंक मेरे साथ जुड़ गए हैं। मयंक, जिस तरह से कहा यह जा रहा था बार बार कि जिस तरह से ईरान ने हमला किया, इजराइल जवाब नहीं दे रहा है, अब तक उसने चुप्पी साध रखी है, बहुत सारी चीजें बात आ रही थी, लेकिन आप जिस बड़े हमले की लगातार हम बात कर रहे थे कि वो हमला कभी भी इजराइल की तरफ इजराइल कर सकता है अपनी तरफ से ईरान के ऊपर, वो हमला हो गया। कहां कहां किस तरह का नुकसान ईरान में?
देखिए, अभी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं अलग अलग स्तर से सामने, उसमें बताया जा रहा है कि ईरान के करीब 20 ठिकानों पर हमले हुए हैं, ऐसा न्यूयॉर्क टाइम्स भी कह रहा है।
हम्म
तो अभी जो रिपोर्ट्स हैं मीडिया में, सोशल मीडिया में, जिसकी चर्चा इंटरनेशनल मीडिया में, उसके मुताबिक ईरान के 20 ठिकानों पर ये हमले हुए हैं।
हम्म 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 हम्म
और ये हमले जो हैं वो मिसाइल फैक्ट्रीज जो हैं वहाँ पे हमले हुए हैं, जो मिलिट्री बेसेस है वहाँ पे हमले हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
इलम इलाका है ईरान का, खुजिस्तान इलाका है और तेहरान, इसके आसपास ये अटैक हुए हैं।
हम्म हम्म
और ये अटैक जो है वो खुमैनी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास भी जो अटैक हुए, जैसा कि बातें सामने आ रही हैं।
हम्म हम्म हम्म
और कुल मिला के जो मिलिट्री बेसेस हैं उसी को ही निशाना बनाया गया है।
हाँ बिल्कुल, बोले टारगेट।
ये हाँ, रिहायशी इलाकों पर आ, कोई अटैक नहीं हुआ है, ऐसा अभी आ, फिलहाल जो खबरें आ रही हैं।
हम्म हम्म
ईरान की तरफ से इस हमले की पुष्टि कर दी गई है, लेकिन एक गौर करने वाली बात यह है कि ईरान का कहना ऐसा है कि इस हमले में कोई खास नुकसान ईरान को नहीं हुआ है।
हम्म अच्छा, आधिकारिक पुष्टि।
मैं रिपीट करूंगा एक बार फिर से, हाँ, ईरान की तरफ से, आईआरजीसी की तरफ से आधिकारिक रूप से बयान आ गया है, ये कंफर्म कर दिया गया है कि इजराइल की तरफ से अटैक हुआ था, लेकिन ईरान ने यह भी कहा है कि इन हमलों से कोई खास नुकसान नहीं हुआ।
हम्म हम्म हम्म
मतलब आप देखिए कि जो ईरान ने हमला किया था, जिस तरह का, जिस लेवल का अटैक इजराइल के ऊपर था, ये अभी फौरी तौर पे ये उस तरह का हमला नहीं लग रहा है, ऐसा ईरान की तरफ से कहा गया है।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म
अब देखिए, इसमें जो है नीलू, हमने अपने कल के वीडियो में ही ये बात बताई थी कि अब अमेरिका के चुनाव का इंतजार नहीं करेंगे नेतन्याहू और पहले ही अटैक होगा।
हम्म बिल्कुल। और हम पिछले दो दो बार से जो चर्चा कर रहे थे कि कभी भी कोई बड़ा इजराइल हमला कर सकता है।
जी, हमला हो सकता है, वो तय था। वो जिस तरह के बयान नेतन्याहू और गैलेंट दे रहे थे उससे तय था कि हमला होगा और वो हमला हुआ।
हाँ हाँ हम्म हम्म
और देखिए एक बात और, इस हमले में इजराइल ने एफ थर्टी फाइव जेट्स का इस्तेमाल किया है, एफ सिक्सटीन जेट्स का इस्तेमाल किया है, एफ फिफ्टीन का इस्तेमाल किया है, जो हमने कल एग्जैक्ट बताया था।
हम्म हम्म जिसका हम कल हम्म हम्म
और ये बिल्कुल उसी तरह से उसी फॉर्मेशन में ये अटैक हुए हैं।
एयर स्पेस करीब 1800 किलोमीटर ट्रेवल किया है इन्होंने। कहा जा रहा है कि सीरिया के एयर स्पेस का भी इस्तेमाल किया गया है।
हम्म।
तो ये अभी काफ़ी सारी चर्चाएं हैं कि ये हमला एग्जैक्टली किस इलाके से होते हुए किया गया।
सीरिया पर भी हमला किया गया मैं।
हाँ, सीरिया के ऊपर से ही जेट्स ने फ्लाई किया है ऐसा बताया जा रहा है, और साथ में जो है वो अवॉक्स सिस्टम जो था वो भी था।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो ये हमला ईरान के ऊपर हुआ।
हम्म।
अब देखिए, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात समझ में निकल के बाहर आ रही है कि अभी जो लगता है उसके मुताबिक ये हमला बहुत बड़ा हमला नहीं माना जा सकता।
हम्म।
ये स्ट्राइक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभी हालांकि इनिशियल लेवल पे ही खबरें हैं, अभी धीरे से पता चलेगा कि ईरान में इसका कितना नुकसान हुआ है, लेकिन ये हमला न्यूक्लियर साइट पे नहीं है, ये हमला किसी भी ऑयल रिफाइनरी पे नहीं है, जिसको लेकर सबसे ज्यादा चिंता थी।
हम्म। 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 ठीक है।
और ये भी कहा जा रहा था कि हो सकता है, ये जो हमने कल चर्चा की थी कि अमेरिका की तरफ से ये दबाव था कि किसी भी तरह से जो है वो न्यूक्लियर साइट्स जो है उस पर हमला ना हो,
हम्म। और आईडीएफ ने कहा है कि हमने ना ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया, ना हमने न्यूक्लियर साइट्स को, उन्होंने क्लियर कर दिया अपनी तरफ से, यानी अमेरिका की बात यहां पर रख ली।
रिफाइनरी को निशान और न्यूक्लियर साइट्स को भी नहीं, तो अब ये रख लिए हैं। अब अब सवाल ये है कि अब ईरान की तरफ से क्या जवाब आएगा, ये बड़ी बात है।
हाँ। हम्म, हम्म।
देखिए, ईरान की तरफ से ईरान के जो मिलिट्री कमांडर्स बड़े हैं उनकी तरफ से जो सोर्सेस से बयान आ रहा है, ईरान ने ये कहा है कि इस हमले का जवाब दिया जाएगा और करारा जवाब दिया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखने की बात यह है, देखिए इसको लेके अलग अलग दो तीन तरह की चर्चाएं हैं।
हम्म।
जैसे इंटरनेशनल मीडिया में इस तरह की भी बातें हो रही हैं कि हो सकता है कि ईरान जो है वो अभी जल्दबाजी में इसका जवाब ना दे, क्योंकि अमेरिका की तरफ से भी प्रेशर है इस बात को लेके।
हम्म।
अमेरिका भी नहीं चाह रहा है और शायद रूस भी नहीं चाह रहा है कि कोई बड़ा वॉर छिड़ जाए यहाँ पे।
हम्म।
अगर ईरान हमला करता है इजराइल के ऊपर और बड़े लेवल का कोई अटैक होता है, तब तो समझिए कि ये एक महायुद्ध का रूप तुरंत ले लेगा।
बिल्कुल, हाँ।
तो अभी ईरान का इस पे रिटेलिएशन क्या होगा, ईरान कैसे जवाब देगा, ये इसकी नज़र पूरी दुनिया पे बनी हुई है।
हम्म, हम्म।
और ये शायद आज रात तक ये बात तस्वीर सामने आए कि देखिए ईरान ने अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर रखी है, जैसा हमने पहले भी बताया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये इस बात निकल के सामने आई थी कि ईरान की एक हज़ार से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल्स वो लॉन्च पैड्स पे रेडी हैं।
हम्म। बिल्कुल। और मयंक, यहाँ पर एक सवाल ये कि जिस तरह से आईडीएफ ने आज अपने बयान दिए, उसने हमला किया, उसके बाद उसने बयान भी यही दिया कि देखिए लगातार ईरान की तरफ से, उनकी प्रॉक्सीज की तरफ से, यानी चौतरफा हम पर हमला किया जा रहा था और अक्टूबर से जो हमला शुरू हुआ था वो रुकने का नाम नहीं ले रहा था, इसी वजह से हमने ये कार्रवाई की है। तो क्या ये एक तरह से ये बताने की कोशिश की है कि देखिए अगर ईरान पर, क्योंकि सब सवाल उठे कि अब तक ईरान पर हमला क्यों नहीं हुआ, तो एक तरह से ये बताने की कोशिश है, जिस तरह से आप कह रहे हैं कोई बड़ा हमला नहीं है, लेकिन ईरान भी अगर कुछ करेगा, सपोर्ट अगर अपने प्रॉक्सीज को करता रहेगा तो उसे भी नहीं बख्शा जाएगा। आईडीएफ ने इस तरह की बातें शायद इस तरह का एक, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल,
देखिए, ये जो आप असल में ये है, ये आईडीएफ के जो प्रवक्ता हैं डेनियल हगारी, आप उनके बयान का जिक्र कर रही हैं। उन्होंने दो बातें कही। एक पहली बात तो आपने बताई दी है कि जो है वो हमने हमला किया है और जो हमले हो रहे थे ईरान का, हमने उसका जवाब दिया है।
हाँ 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 हम्म
आईडीएफ की तरफ से ये भी कहा गया है कि ईरान के सैन्य ठिकानों, air defence site, ballistic missile ठिकानों पर यह हमले किए गए हैं।
हम्म
एक अक्टूबर और चौदह अप्रैल को इजराइल पर हमले के लिए इन्हीं जगहों का इस्तेमाल किया गया था।
हम्म
ये इजराइल कह रहा है कि इन्हीं जगहों का इस्तेमाल किया गया था, इसलिए हमने इसको टारगेट किया है।
हम्म इसलिए हमने इसको टारगेट
तो अब देखिए, कुल मिला के बात यह है कि अब ऐसा बताया जा रहा है अभी अभी कि एंटनी ब्लिंकन अमेरिका, इसमें पूरे में अब ये देखने वाली बात है कि अमेरिका और रूस का क्या पक्ष रहता है।
हम्म
अभी जो बात सामने आई है कि एंटनी ब्लिंकन ने फोन किया है और बात की,
हम्म बिल्कुल, और यही कहा जा रहा है कि ठीक हमले से कुछ देर पहले अमेरिका को बताया गया कि हमला होने वाला है। इस बात से नाराज भी है जो वहां की आ, मीडिया है अमेरिका की, वो इस बात को कह रही है।
हालांकि ये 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 बात जो है ये ये बात अभी पूरी तरह से निश्चित होकर कही नहीं जा सकती।
नहीं, वहां की मीडिया इस तरह की बातें, फॉक्स न्यूज, हाँ इस तरह की, हम्म
ये हाँ हाँ इस तरह की चर्चाएं हैं, इस तरह की चर्चाएं हैं कि अमेरिका को जानकारी नहीं दी गई, लेकिन नीलू एक बात तो तय है, हाँ हो सकता है कि इस तरह की बात हो, लेकिन एक बात तय है कि ये ईरान पे ये जो हमला हुआ, ये हमला एक कंट्रोल्ड अटैक था।
नहीं दी गई, लेकिन बहुत अंतिम वक्त पे। हाँ हम्म हम्म
मतलब आप देखिए, ऐसा नहीं लगता कि ईरान ने जो हमले किए थे वो एक सौ एक सौ सात दो एक एक साथ दो सौ मिसाइल फायर कर दिए थे, बैलिस्टिक मिसाइल, वो बड़ा हमला था, इसमें कोई दो राय नहीं है।
कि कहीं भी उन, उनके मिसाइल गिर रहे हैं, बिल्कुल हाँ, और कहीं भी गिर रहे हैं, बिल्कुल हाँ हाँ
और वो जो है हमले कितने फेल हुए और कितने नहीं हुए वो दृश्य बता रहे हैं।
हम्म बिल्कुल हाँ
वो मिसाइल गिरने के पूरे जो है वो चीजें सामने थी और कितना हमला हुआ, कितना नुकसान हुआ, चीजें धीरे धीरे करके सामने आ गई।
हम्म
अब ये जो हमला एफ थर्टी फाइव जेट से हुआ है, फाइटर जेट से हुआ है, इससे कितना नुकसान हुआ है ये अभी एक थोड़ा संदेह का मुद्दा है, जिसमें पता चलेगा धीरे से ईरान की तरफ से बताया जाएगा कि इसमें क्या कोई कैजुअलिटी हुई भी है या नहीं हुई है या क्या हुआ है।
हम्म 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 हम्म
और बड़ा सवाल यह है कि आखिर इजराइल को इस हमले से इजराइल ने हासिल क्या किया है।
हम्म
देखिए, बड़ी चीज ये है कि क्या नेतन्याहू के ऊपर एक प्रेशर बना हुआ था, एक प्रेस्टीज इशू बना था, कभी ईरान ने हमला किया तो हमको भी जवाब देना है, क्या सिर्फ इसीलिए ये हमला कर दिया गया, या फिर ये जो बताया जा रहा है कि जो ये ठिकानों पे जो हमले हुए हैं, एयर डिफेंस साइट्स पे और बैलिस्टिक मिसाइल्स के ठिकानों पे हमले हुए हैं, तो क्या ये वाकई यहाँ नुकसान हुआ है, ये तबाह हुए हैं?
हम्म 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 हम्म
और देखिए, अगर यहाँ पे ये बड़ा हमला है जैसा कि इजराइल दावा कर रहा है, तो उसके बाद ये भी तय है कि ईरान फिर पलटवार जरूर करेगा।
हम्म हम्म ईरान बिल्कुल चुप रहने वाला।
अगर ये बैलिस्टिक मिसाइल्स के ठिकानों पे हमले हैं ईरान के, तो ईरान फिर चुप नहीं रहने वाला, और ईरान ने भी अच्छी खासी तैयारी कर रखी है।
हम्म हम्म हम्म
तो आने वाला अगला अगले 24 घंटे इस पूरे हमले पे रूस का क्या रुख है, अमेरिका का क्या रुख है, और ईरान खमेनी अब क्या चाहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर ये बड़ा नुकसान हो रहा है ईरान को यहाँ पे, तो आप ये तय मान के चलिए,
तो यहां से स्ट्रेटेजी बनानी ईरान शुरू कर देगा।
हाँ, पलटवार जबरदस्त होने वाला है और आज की रात जो है वो कुछ भी हो सकता है फिर से।
हाँ बिल्कुल, देखिए हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं और जब भी हमने कहा है कोई बड़ा हमला होगा या क्या है, हमने भी इस पर लगातार हम रिसर्च करते हैं, बातचीत करते हैं, एक्सपर्ट से बातचीत करते हैं और उसके बाद ही हम इस निर्णय पे पहुंचते हैं कि मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है। लेकिन अब इजराइल।